निकाय चुनाव के पहले चरण में हुए कम मदान को लेकर राजनेतिक दलों की धड़कने तेज कर दी है मापजूद इसके दोनों ही दल अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं बीजेपी के बार कॉंग्रेस ने भी कम वोटिंग पसेंट को लेकर चिंता जाहिर की है पूर्व नेता प्रतिपक्ष अजे सिंग का कहना है कि स्वभाविक तोर पर निकाय चुनाव में वोटिंग अधिक होती है लेकिन इस बार कम हुई है आज दूसरे चरण के लिए हो रहे मदान में अच्छी वोटिंग की उमीद है तो वहीं बीजेपी फिर से 16 शिंगार की जाने वाले दावे पर उन्होंने कहा कि 17 और 20 जुलाई को पता चल जाएगा कि बीजेपी का कितना शिंगार होता है पहले के मुकाबले कॉंग्रेस की स्थिती अब अच्छी है और 2023 के लिए जीजान से कॉंग्रेस चुटी हुई है और साधारन तोर से नगरी निकाय चुनाव में वोटिंग ज्यादा होती है सभावे के जफ़े कम हुई वो चिंता का विशह है दोनों पार्टियों के लिए अभी तो 17 और 20 को पता ही चल जाएगा कि सूला शिंगार होगा कि 8 शिंगार होगा कि 10 शिंगार होगा लेकिन कॉंग्रेस की स्थिती पहले से बहुत अच्छी है